Rankers College Help के शानदार प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं भाई BITSAT के बारे में, जिसमें हम 2023 का जो अभी करंट सिनेरियो है इसकी सारी डिटेलिंग करेंगे। एग्जाम कब है, एग्जाम पैटर्न कब है, कैसा कॉलेज है, कैसा प्लेसमेंट है, ए टू जेड सारी चीज़ें जो आप इस कॉलेज के बारे में जानना चाहते हो वो इस वीडियो में देखने को मिलेगा जब आप इस वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक देखते हो। इसमें हम बेसिकली मेजर पॉइंट्स जो कवर कर रहे हैं, एग्जाम पैटर्न, एडमिशन कैसे मिलेगा आपको, फीस क्या है, प्लेसमेंट, फीस स्ट्रक्चर, स्कॉलरशिप और एलिजिबिलिटी क्या है। तो ये मेजर फैक्टर्स, मेजर कंसर्न जो हर एक बच्चे के दिमाग में आता है यार कि अगर मैं बिट्स जाना चाहता हूँ। वैसे तो यार नॉर्मली हर बच्चों का सपना होता है कि यार अगर मुझे एक बहुत अच्छी आईआईटी नहीं मिली या एनआईटी में बहुत अच्छा ब्रांच नहीं मिला तो मैं बिट्स को ऑप्ट करता हूँ। कहीं ना कहीं ये सही डिसीजन भी होता है। अगर हम एनआईआरएफ रैंकिंग 2022 की बात करें, जो बिट्स पिलानी प्लेस्ड था, that was placed at twenty eighth rank, जो कि अपने आप में बहुत एनआईटीज और आईआईटी से ऊपर है। हालांकि अलग की बात है कि एनआईआरएफ रैंकिंग जो आपका कॉलेज का इंफ्रा है, अंदर फैसिलिटीज़ है, प्लेसमेंट्स है, सारी चीज़ों को देख के मिलता है। That's why इसका रैंक थोड़ा सा ऊपर है, बेटर देन कई आईआईटीज़ और एनआईटीज़ है। और ऐसा नहीं कह सकते कि यार जो एनआईआरएफ रैंकिंग में ऊंचा है ज़रूरी नहीं कि वो कॉलेज अच्छा ही हो। आप इंफ्राज भी अगर अच्छा रखते हैं, अगर आप अपना कैंपस बहुत बड़ा रखें तो वहाँ भी थोड़ी सी एनआईआरएफ रैंकिंग में इनका प्लस फैक्टर हो जाता है। तो डेफिनेटली अगर आपको आईआईटीज़ मिलता है और अच्छे ब्रांच में आपको अगर कोई जगह मिलता है तो आप उसको ही ऑप्ट करोगे। एनआईटीज़ में अगर अच्छे एनआईटीज़ में अच्छे ब्रांच मिलते हैं तो आप उसी को ऑप्ट करने जा रहे हो। चलिए अब बात करते हैं यार, एक एक पॉइंट को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो अबाउट BITSAT. BITSAT है क्या? देखो BITSAT बेसिकली जो है एक एग्जाम है। ये जो BITSAT की हम बात करते हैं ये एक स्कॉलरशिप और एडमिशन एग्जाम होता है, टेस्ट होता है। अगर हम BITSAT के थ्रू बात करें तो बेसिकली हमारे पास बिट्स के चार चार कैंपसेस होते हैं, जो आपने बहुत रेयरली और फ्रिक्वेंटली सुना होगा, that is bits Pilani. और उसके अलावा भी यहाँ पे बिट्स पिलानी के बाद बिट्स दुबई भी होता है, आप दुबई भी जाके पढ़ सकते हैं, बिट्स गोवा भी है, बिट्स हैदराबाद भी है। जो मेजर इसको ऑर्गेनाइज जो इंस्टीट्यूट कराती है that is going to be BITS Pilani. तो बिट्स पिलानी ऑर्गेनाइज कराते हैं, इसका ये मतलब नहीं कि आपको बिट्स पिलानी में ही एडमिशन मिल रहा है। BITS Pilani, BITS Goa, BITS Dubai और बिट्स हैदराबाद में आपको एडमिशन मिल सकता है। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कि हम एलिजिबल हैं या फिर नहीं है BITSAT देने के लिए। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जैसे जेई का आपका एग्जाम होता है सेम उसी पैटर्न पे, पैटर्न थोड़ा सा अलग रहता है, मतलब सेम उसी तरीके से आपका BITSAT का भी एग्जाम होता है, जिसके थ्रू आपको BITSAT कॉलेजेस में एडमिशन मिलता है, चाहे बिट्स पिलानी या फिर चारों कैंपसेस में हम बात करें, उसी हिसाब से आपको स्कॉलरशिप्स भी वहां देखने को मिलते हैं।
तो भैया सबसे पहले तो आप ट्वेल्थ अपीयरिंग हो या इस बार ट्वेल्थ आप मतलब एग्जाम दे रहे होगे या फिर आप ट्वेल्थ पास कर चुके होगे, 75% टोटल आपका ट्वेल्थ बोर्ड में होना चाहिए या फिर बोर्ड के इक्विवेलेंट कोई भी बोर्ड है, और आपका 60% एटलीस्ट पीसीएम में होना ही होना चाहिए। एग्जाम डेट दो सेशंस में कंडक्ट कराया जाता है, एक मई में होने जा रहे हैं, एक जून में होने जा रहे हैं। ये 2023 सेशन की मैं बात कर रहा हूँ। डायरेक्ट एडमिशन मिलता है बोर्ड टॉपर्स को, तो ये बहुत बड़ी बात है कि भाई जो बोर्ड टॉपर्स उनको डायरेक्ट एडमिशन यहाँ पे देखने को मिलता है। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो अगर सिर्फ पहला सेशन के लिए आप अप्लाई करते हो 3400, दोनों सेशन के लिए 5400, फीमेल्स के लिए ये है और दुबई सेंटर के लिए भाई थोड़ा सा महँगा है, ठीक है। अब हम बात करते हैं भाई कि डेट्स जो हैं, कुछ फ्रिक्वेंट डेट्स जो कि 2023 वालों के लिए यूजफुल हो सकता है, वो डेट्स कुछ इस तरीके से हैं। जो भैया BITSAT का आपका पहला सेशन के एग्जाम 21 मई से 26 मई है और दूसरे सेशन के एग्जाम जो 18 जून से है, है ना। अब अगर हम बात करें भाई कि टेस्ट सेंटर अलॉटमेंट अनाउंसेस कब होंगे, ये सारी चीज़ें आप इनके वेबसाइट पे भी देख सकते हो और ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे मेंशन भी कर रखी हैं। तो बेसिकली दो सेशन में आपका एग्जाम होने जा रहा है। अब हम बात करते हैं भाई कि एग्जाम पैटर्न कैसा होता है। एग्जाम आपका तीन घंटे का होगा, ऑनलाइन मोड एग्जाम होने जा रहा है, जिसमें आपको हर करेक्ट आंसर पे तीन नंबर मिलता है और अगर आपने उसे गलत अटेंड कर लिया तो माइनस वन मार्क आपके डिडक्ट हो जाते हैं। पेपर का फॉर्मेट होता है फिजिक्स पूछा जाता है, केमिस्ट्री, अब पार्ट थ्री में जो है English proficiency, logical reasoning, part four में मैथमेटिक्स और बायोलॉजी। अगर आप भी फार्मा के स्टूडेंट हो तो आपसे बायोलॉजी, अदरवाइज आप इंजीनियरिंग में आपसे मैथ्स पूछा जाएगा। फिजिक्स का तीस क्वेश्चन तीन तीन नंबर, केमिस्ट्री का तीस क्वेश्चन, इंग्लिश का दस क्वेश्चन, लॉजिकल रीजनिंग बीस क्वेश्चन, मैथ्स या फिर बायोलॉजी के फोर्टी क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाते हैं। टोटल वन थर्टी क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाते हैं। अब हम बात करते हैं भाई फीस स्ट्रक्चर क्या। अगर आपको कोई भी स्कॉलरशिप नहीं मिलता है और आप एडमिशन लेते हो, then जो उसका फीस है भैया फर्स्ट सेकंड सेमेस्टर मिलाकर अराउंड फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड जाता है और समर टर्म का अलग फीस लगता है एटी वन थाउजेंड। तो ये एक साल की पूरी फीस है। तो एक साल में आपको चार लाख साठ प्लस अस्सी हजार आपको देने हैं, near about five lakh forty thousand rupees per year you have to pay for Pilani campus and this is for Goa campus and this is for Hyderabad campus, और सब सेम है, ठीक है। एडमिशन फीस भैया अलग से है, ये भी देख लेना, है ना। अब उसके बाद स्कॉलरशिप कैसे मिलता है। अब देखो जैसे मेरिट अवार्ड एक स्कीम होता है, एक मेरिट कम नीड जिसको नीड होती है, तो जो टॉप वन परसेंट, जैसे एक लाख लोगों ने दिया तो जो टॉप वन परसेंट बच्चे होते हैं उनको हंड्रेड परसेंट फी माफ किया जाता है। The next top two percent, एक परसेंट को हटाने के बाद जो दो परसेंट बच्चे बचते हैं उनको फोर्टी परसेंट यहाँ पे टोटल रिबेट दिया जाता है। और जो नीड वाले बच्चे हैं जैसे six percent student, three percent, the next top six percent, twelve percent, इन लोगों को कुछ इस तरीके से यहाँ पे स्कॉलरशिप दिया जाता है। स्कॉलरशिप पे बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करना है, पहले आपको एग्जाम अपना बेस्ट करना है, देन उसके बाद जैसा आपका मेरिट, जैसा आपका स्कोर बनता है, डिपेंडिंग ऑन that आपको स्कॉलरशिप मिल जाएगी। अब हम बात करते हैं भाई प्लेसमेंट्स का क्या आंकड़ा रहा है। अगर हम हाईएस्ट सीटीसी की बात करें 2023 में तो 60.75 था, एवरेज 30.37 था। 2022 की अगर हम बात करें तो 1.13 सीआर है ना, 1.33 सीआर पर एनम था 2022 में, बहुत तगड़ा। 28.99 ये आपका होता है एवरेज सीटीसी। 2021 में थोड़ा सा कम रहा, 60 एलपीए और 9 एलपीए। और इनकी जो मेजर रिक्रूटिंग कंपनीज हैं that is Flipkart, Adobe, Amazon और इस तरीके से वॉलमार्ट, बहुत सारी ऐसी कंपनीज जो टॉप टॉप कंपनीज है वो बिट्स को सिलेक्ट करती हैं फॉर their recruitment process. तो ये आपको एक गुड अपॉर्चुनिटी मिल सकती है अगर आप यहाँ पे पढ़ते हो तो। जनरली जो प्राइवेट कॉलेजेस होते हैं, जो स्टेट गवर्नमेंट कॉलेजेस होते हैं, ये बड़ी-बड़ी कंपनियां वहीं पे नहीं जाती हैं, जिसके वजह से आप यहाँ पे एक मौका खो देते हो। अब हम बात करेंगे भाई कि कल्चर क्या है बिट्स में। जो सबसे बढ़िया कल्चर हमें लगता है भाई that is zero attendance policy. Attendance की कोई ज़रूरत नहीं है मेरे भाई। स्टार्टअप के लिए बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें वहाँ पे कराई जाती है, good for startup. Large campus है, ये तो पता ही चल जाता है। स्पोर्ट का भी कल्चर ये भी आपको पता ही रहता है। तो यहाँ पे हम चीज़ों को बहुत शॉर्ट में डिस्कस किए हैं भाई, ऐसा नहीं कि हम बहुत टाइम आपका वेस्ट कर रहे हैं। तो भैया इसी तरीके से हर कॉलेज का आपको वीडियो मिलेगा Rankers College Help पे। अब कमेंट में आपको ये बताना कि इसी तरीके से डिटेल्ड या फिर अगर इस वीडियो में कोई पॉइंट मिसिंग है जो अगले कॉलेज में होना चाहिए, so do let me know in comment section. Comment सभी बच्चों को करके बताना है because this is my first video on Rankers College Help. तो कमेंट में बताओ कि कौन से पॉइंट्स मुझे एक्स्ट्रा कवर करने हैं। अब आप ये भी बताओ कि अगला नंबर किस कॉलेज का है, किस एग्जाम, जैसे वीआईटी एग्जाम की अगर बात करें आप उसका भी कर सकते हैं, है ना। तो किसी एग्जाम पर्टिकुलर, जैसे हमने बिट्स का बनाया, किसी कॉलेज पर्टिकुलर पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में जरूर बताओ। ये हमारा टेलीग्राम चैनल जहां पे हम टॉप 10 बच्चों का हम क्विज कराते हैं at the end of session. तो वहां पे जो बच्चे अगर इस क्विज में अच्छा करते हैं तो हम उन्हें अवार्ड भी देते हैं और फ्री कॉलेज काउंसलिंग भी देते हैं। तो टेलीग्राम से ज़रूर जुड़े रहना है क्योंकि भैया ये कॉलेज तक आपको हेल्प करेगा। तो ये एक अलग मतलब रैंकर्स का थोड़ा सा इनिशिएटिव है कि भाई आप जो कॉलेजेस में बच्चे जाते हैं एग्जाम के आफ्टर वो क्या करें, कैसे करें, बहुत परेशान आप रहते हो। तो Rankers College Help इसीलिए बनाया गया कि भाई कोई भी बच्चा परेशान ना हो, चाहे सर्टिफिकेट की बात हो, चाहे कॉलेज सिलेक्शन की बात हो, चाहे फीस की बात हो, चाहे स्कॉलरशिप की बात हो, हर तरीके से हम आपकी मदद करेंगे। और वो तभी हो पाएगा जब आप हमारे से पर्सनली कनेक्ट रहोगे। So scan this Q R code to get enrolled in our Telegram channel, या फिर आप सिंपली वेबसाइट पे ये सर्च करके हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो।
चलिए मिलते हैं। वीडियो कैसा लगा एक बार कमेंट में ज़रूर बताना। आपका ड्रीम कॉलेज क्या है ये भी आपको कमेंट में बताना है। Thank you very much.